बहुत दिन इंतिजार करने के बाद, फाइनली इंफिनिक्स ने इंडिया पर लाँच कर दिया है, उसका होट सेरीज का और एक नया स्मार्टफून, जिसका नाम रहने वाला है, इंफिनिक्स होट 12, यह जो स्मार्टफून है, 4G भी 64G ओला फरेंड के साथ आ रहा है, 9,499 र इंबॉक्स आ रहा है, 18 वाट का एडप्टर के साथ, लेकिन भाई लोग यह जो स्मार्टफून है, जो स्पेसिपिकिसन ओफर कर रहा है, लगबख स्पेसिपिकिसन ओफर कर रहा है, मोटरोला की तरफ से ब्रैंड नी स्मार्टफून, मोटरोला G22, इसलिए बहुत सारे द देखो, यह डिजाइन के तरफ देखा जाए, मुझे मोटरोला G22 का डिजाइन जो पसंद आए, यह जो स्मार्टफोन है, फ्लाइट एजस के साथ आ रहा है, पॉलिकर्मनेट बैक के साथ आ रहा है, पॉलिकर्मन फ्रेम रहने वाला है, और पीछे के तरफ आपको देखने उसे के साथ पीछे की तरफ रहने वाला है, डिप्ल कैमरा से टाफ LED फ्लस और यहां पर आपको फिंगर फिंस सेंसर देखने को मिल जाएगा, इन्फिनिक्स का ब्रेंडिंग भी है, फांसेट के तरफ देखा जाए, वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आ रहा है, डिस्प्ले क आप मज़ा ले सकते हो, और आपर इन्फिनिक्स होट 12 पे जो स्मार्टफून आ रहा है, 6.82 इंच HD प्लस डिस्प्ले के साथ, और यहां पर रहने वाला है 90 हट्स का स्मूध रिफ्रस्ट यहां पर रहने वाला है वाटर ड्रॉप नॉच, यूगकर स्मार्टफून के जो की कॉक्टा कोर चिपसेट है, इसका जो क्लॉक्स भी रांट करता है 2.3 गिकार्थ में और यह जो चिपसेट बिना हुआ है 12 नैनोमेडर पर, दोनों स्मार्टफून में जो जीप्यू रहने वाला है, पावर वी आर जी ए एट टू टू जीडो जीडो जीप्यू के तो यहाँ पर वीनर रहने वाला है, पावर जीडो जीडो क्योंकि यह जो स्पार्टफून आ रहा है, पीछे की तरफ, क्वाट कैमेरा सेटप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 50 मेगापिक्सल, उसे जीडे साथ 8 मेगापिक्सल और टू-टू करके 2 सेंसर की जो सेलफी कैमेरा रहने वाला है 8 MP, मोडू-टू-टूअ के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा 16 MP, देखो यार,…… नेगा फिक्सल में आपको जाएस से डिफरेंस देगीने को मिल जाएगा, क्वालिटी में विद्धा आपको डिफरेंस देगीने को मिल जाएगा, इसलिए कैमेरा का मामले में उहिनाच जो रहने वाला है, अगर मैं बात करूं, दोनों स्मार्फोन की अधर स्प्रेसिफिके सान के बारे में, लेटेस्ट एंडुएट 12 के साथ और इंफिनिक सॉट 12 आ रहा है, एंडुएट 11 के साथ, उसे के साथ दोनों स्मार्फोन के अंदर आप SD-Guard को यूज़ कर सकते हो, दोनों स्मार्फोन के अंदर 3.5mm audio jack रहने वाला है, और बहुती दुख की बात है, दोनों स्मार्फोन 4G Glass को सापोट नहीं करता है, अगर मैं बात करूँ स्टोरेस के बारे में दोनों स्मार्फोन आ रहा है, सेम भेदेंस टोरेस के साथ, 4GB, 64GB वाला फ्रेंड के साथ, LPDDR4X RAM के साथ दोनों स्मार्फोन आ रहा है, अगर मैं बात करूँ दोनों स्मार्फोन की बैटरी के बारे में, देखो, यार इंपर बैटरी एंपर ज्यादा ओफर कर रहा है, इन्फिनिक्स होट 12 क्योंकि यह स्मार्फोन आ रहा है, 16W बैटरी के साथ और इन्बोक्स आ रहा है, 18W का एडप्टर के साथ, और अपर मोटो जी 62 एजो स्मार्फोन आ रहा है, 5000W बैटरी के साथ और इन्बोक्स आ रहा है, 20W का एडप्टर के साथ, क्योंकि आपर बैटरी डिपार्मेंट में उगिनर जो रहता है, वह इन्फिनिक्स होट 12, तो इसके बाद बात करते हैं, यह दोनों स्मार्फोन की प्राइस के बारे में, इन्फिनिक्स होट 12 एजो स्मार्फोन है, 4GB, 64GB वाला फेरिन के साथ आ रहा है, 9,499 रूपेस में, और मोटो जी 22 एजो स्मार्फोन आ रहा है, 4GB, 64GB वाला फेरिन के साथ, 9,999 रूपेस में, तो ये तो था दोनों smartphone का specification और price आपको पता लग गया है, कौनसा smartphone price के सबसे अच्छा specification offer कर रहा है, तो बात करता हुआ है कौनसा smartphone आपको purchase करना है, तो देखो यार, यहार specification अच्छा offer कर रहा है, Moto G22, हाँ, आपको 500 रुपे जादा यहां पर pay करना होगा अगर आप इस smartphone को purchase करोगे तो, लेकिन दोस्तों यह जो phone है, अंडर 10,000 रुपे में all average package के साथ आ रहा है, जैसे कि smartphone के अंदर display आपको देखने को मिल जाएगा, center control display के साथ, यहां पर आप full view display का मज़ा ले सकते हो, उसे के साम इसका camera भी आच्छा देखने को मिल जाएगा, और यह जो smartphone आ रह अगर आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा है, तो एक like करना, उसे के साथ चलन को कर लीजिए, subscribe, notification bell को जुरू all में click करना